चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी इकोनॉमिक्स की सीरीज चल रही थी, इसका पार्ट नंबर एट। देखिए काफ़ी छोटे हैं, हम इसे जल्दी से देख लेते हैं। हम लोगों ने इकोनॉमिक्स का एक काफ़ी बड़ा सेक्शन कवर कर लिया है और मैंने आपका एक ऐसा बेस बना दिया है जिससे आपको अब इकोनॉमिक्स समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ओके, तो देखिए दो टर्म्स बचे हैं, इन्हें भी हम देख लेते हैं जल्दी से, फिर हम लोग इंपॉर्टेंट सेक्शन अपना कवर करेंगे। ओके, देखिए इसमें एक है इन्फ्लेशन टैक्स। अब देखिए इसमें इन्फ्लेशन टैक्स है, इसमें देखिए ध्यान से दो वर्ड हैं, एक है इन्फ्लेशन जिसे हम बोलते हैं मुद्रास्फीति, दूसरा है टैक्स जिसको बोलते हैं कर। ओके, तो हम लोग जानते हैं टैक्स यानी कि कर क्या होता है, जो गवर्नमेंट हमसे वसूलती है, ओके, मतलब लेती है। जैसे कि आपने देखा होगा इनकम टैक्स के बारे में सुना होगा, जी एस टी टैक्स के बारे में सुना होगा, ये सारे टैक्स हैं जो गवर्नमेंट क्या करती है, हमसे वसूलती है। जब हमसे वसूलती है तो कहाँ से हमारी जेब पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मतलब अगर वो जैसे कि उसने टैक्स है वो दस परसेंट से बढ़ा करके बीस परसेंट ले लिया और हमारी इनकम मानते हैं सौ रुपये है, तो सौ रुपये में से बीस रुपये किसके हो गए, गवर्नमेंट के हो गए। बीस रुपये किसके हो गए, गवर्नमेंट के हो गए। इससे क्या हुआ, हमारा जो हमारी जो आय है वो कम हो गई ना। हमारे पास वैसे सौ रुपये बचते, लेकिन अब हम पर कितने रुपए बचेंगे, क्योंकि बीस रुपये तो हमने गवर्नमेंट को दे दिए, अब हमारे पास सिर्फ अस्सी रुपये बचेंगे। इतना आपने समझ लिया। लेकिन जो इन्फ्लेशन टैक्स है ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए इन्फ्लेशन टैक्स है, ये गवर्नमेंट है वो हमसे वसूलती नहीं है। ठीक, जो इन्फ्लेशन टैक्स है गवर्नमेंट हमसे नहीं वसूलती, यानी कि हमसे नहीं लेती है। अब आपके दिमाग में ऐसा आ सकता है कि गवर्नमेंट इन्फ्लेशन टैक्स हमसे लेती नहीं है तो इसे जारी क्यों करती है गवर्नमेंट। ओके, आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आना चाहिए, नहीं आ रहे तो थोड़ी गलत बात है। अब देखिए आपने ऐसा सोचा कि आखिर इसे जारी क्यों किया जाता है, जब गवर्नमेंट हमसे लेना ही नहीं है तो क्यों जारी करती है। तो देखिए इसको जारी करने का पर्पस एक ही होता है, इससे क्या होता है, जो गवर्नमेंट है वो उपभोक्ता पर इन्फ्लेशन का कितना प्रभाव पड़ रहा है, जो इन्फ्लेशन है उस पर उपभोक्ता है, उपभोक्ता पर कितना प्रभाव पड़ रहा है वही देखती है। ओके, जैसे मैं आपको ये एग्जांपल दूं कि इन्फ्लेशन का रेट है, जैसे जो इन्फ्लेशन है वो दस परसेंट है। अब ये दस परसेंट इन्फ्लेशन है और ये दस परसेंट इन्फ्लेशन उपभोक्ता की बचत पर कितना प्रभाव डालता है, यानी कि जो उपभोक्ता है उसकी इनकम पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसी को देखने के लिए, इसी को पहचानने के लिए वो जारी करती है इन्फ्लेशन टैक्स। अब देखिए क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है कि इन्फ्लेशन टैक्स क्या गवर्नमेंट हमसे वसूलती है या फिर लेती है या हमारी बचत को कम करती है, तो नहीं। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि गवर्नमेंट हमसे वसूलेगी नहीं तो हमारी इनकम कम नहीं होगी। जैसे यहाँ पर सौ रुपये में से बीस रुपये हमने गवर्नमेंट को दे दिए तो हमारे पास कितनी इनकम बची, सिर्फ अस्सी रुपये बची। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। अगर इन्फ्लेशन टैक्स मानते हैं कि बढ़ गया तो इसका मतलब क्या है, हमारी जो इनकम वो कम हो जाएगी, नहीं। तो आपको ये ध्यान रखना है, इसीलिए मैंने इसको अच्छे से बताया। अब दूसरा हम देखते हैं कोर इन्फ्लेशन। अब देखिए इसमें भी दो वर्ड है, एक इन्फ्लेशन दूसरा कोर। ओके, कोर का मतलब होता है केंद्र, आप लोगों ने देखा होगा, और दूसरा होता है इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन का मतलब होता है मुद्रास्फीति।
अब इसके द्वारा हम क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था कि इन्फ्लेशन कैसे निकालते हैं, क्योंकि ये क्या है, कोर इन्फ्लेशन है। तो इन्फ्लेशन हम कैसे निकालते हैं, मैंने आपको एक स्टोरी सुनाई थी कि हम लोग एक बास्केट लेते हैं और उसमें मानते हैं कि सौ वस्तुएं हमने सौ गुड्स एवं सर्विसेज रख ली, ओके, और इनका जो प्राइस होता है यही ऊपर नीचे जाता है और इसी की गणना करके जो हमारे हमारे पास डेटा प्राप्त होता है उसी के आधार पर हम निकालते हैं इन्फ्लेशन। लेकिन क्या होता है, इस बास्केट में जो सौ वस्तुएं हमने रखी हैं इसमें से कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनका प्राइस जिनका प्राइस बहुत तेजी से ऊपर जाता है, तो उन वस्तुओं को बाहर निकाल दिया जाता है और जो शेष बचती हैं, जो हमारे पास शेष वस्तुएं बचती हैं, इन्हीं का प्राइस जो धीमे धीमे गति से निरंतर बढ़ता रहता है, उन्हीं से हम जो डेटा निकालते हैं, उसी से जो इन्फ्लेशन का जो हमें प्राप्त होता है उसी को कोर इन्फ्लेशन कहते हैं। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको समझाऊं कि इन सौ वस्तुओं में से दस वस्तुएं ऐसी हैं, टेन गुड्स ऐसी हैं जो प्राइस जिनका बहुत तेजी से जिनका प्राइस बहुत तेजी से ऊपर चला गया, तो ये क्या करेंगी, सभी वस्तुओं का प्राइस बढ़ा देंगे ना एक तरह से, यानी कि जो टोटल हमारे पास इन्फ्लेशन निकल के आएगा आउटपुट वो हमें ज्यादा दिखेगा। बल्कि ऐसा नहीं है, इसमें से जो बची हुई वस्तुएं हैं, मानते हैं जो नब्बे वस्तुएं हैं, इनका प्राइस तो तेजी से बढ़ा ही नहीं ना, तो हम क्या करते हैं, जिन वस्तुओं का एकदम अचानक से प्राइस बढ़ जाता है उन्हें हम बाहर निकाल देते हैं इस बास्केट से, केवल गणना करने के समय निकाल देते हैं, हमेशा के लिए नहीं निकालते हैं। इस बात को ध्यान रखिए, केवल जब हम गणना करते हैं उस वक्त के लिए थोड़ी देर के लिए भूल जाते हैं कि ये दस वस्तुएं इसमें है। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा अभी गोल्ड है, जो सोना है, इसका प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ गया है। वैसे अभी चौबीस, पच्चीस, अट्ठाईस तक था कुछ कुछ दिन पहले, लेकिन अब आप देखेंगे लगभग साठ पैंसठ तक का पहुंच गया है। ओके, तो हम क्या करेंगे, इस बास्केट में गोल्ड भी रखा हुआ होगा तो गोल्ड को हम बाहर निकाल देंगे और शेष वस्तुएं हमारे पास जितनी बचेंगी, मानते हैं हमारे पास नब्बे वस्तुएं शेष बची हैं, इनका जो प्राइस है जो धीमी गति से नॉर्मली रूप से बढ़ रहा है, इन्हीं से जो हमें जो डाटा प्राप्त होगा, इनसे क्या प्राप्त होगा, हमें डेटा प्राप्त होगा। इसी डेटा को हम क्या कहेंगे, कोर इन्फ्लेशन कहेंगे। ओके, क्या कहेंगे, कोर इन्फ्लेशन कहेंगे। ओके, तो आप लोगों के लिए समझ में आएंगे कोर इन्फ्लेशन किसे कहेंगे। बास्केट में कुछ ऐसी वस्तुएं होती है जिनका प्राइस बहुत तीव्र गति से बढ़ जाता है, अचानक से तत्काल बढ़ जाता है, तो उन्हें हम इस बास्केट से बाहर कर देते हैं और शेष वस्तुएं बचती हैं उनका प्राइस जो आराम से बढ़ता है, मतलब नॉर्मली रूप से बढ़ता है, उसी से हम जो डेटा प्राप्त करते हैं उसी को कहते हैं कोर इन्फ्लेशन। तो ये दो दोनों चीजें आपकी कवर हो गई। अब हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो स्टार्ट करेंगे, मॉनेटरी पॉलिसी यानी कि मौद्रिक नीतियां। ये देखिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। मैं यहाँ पर इसी को फिनिश करता हूँ। अगर आप लोगों के लिए वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। ओके, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें। और मैं इसको यहाँ पर ही फिनिश करता हूँ। आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट करके भी बताइए।